Hello guys, आज हम बनाएंगे instant wala nimbu का खट्टा मीठा अचार। आप इसे सालों तक स्टोर करके रख सकते हो और जितना पुराना होगा उतना ही स्वादिष्ट बनेगा। तो इसे बनाने के लिए यहाँ लिए हैं मैंने आधा किलो नींबू। नींबू इस तरह का कागजी नींबू होना चाहिए, मोटे छिलके वाला नींबू ना ले। छिलका मोटा होने के कारण वो देरी से गलता है और कड़वापन रह जाता है। इस तरह से पतले छिलके वाला नींबू ही यहाँ पर आप लें। और यहाँ पर मैं इसको स्टीम कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई में लिया है डेढ़ गिलास के करीब पानी। अब पानी में एक उबाल आने देते हैं। ये देखिए पानी में उबाल आ चुका है। अब यहाँ एक छलनी रख देंगे। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप एक बड़े पतीले या कढ़ाई में पानी ले सकते हैं और जो चावल छानने वाली छलनी होती है उसका यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप प्रेशर कुकर में बनाना चाहें तो आप इसे फोर पीसेस में कट कर लें और फिर हल्का सा ऑयल डालकर इसमें दो सीटी लगवा लें या फिर इस तरह से स्टीम करके बना सकते हो। और आपको ध्यान ये रखना है, आपको यहाँ बिल्कुल भी एल्यूमिनियम के बर्तन का यूज़ नहीं करना है, उससे कड़वापन रह जाएगा और अचार जल्दी से ख़राब भी हो जाएगा। नींबू को मैंने छलनी में रख दिया है। अब इसे 15 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए छोड़ देंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। ये देखिए यहाँ पर 15 मिनट हो चुके हैं। चेक करके देखते हैं। ये देखिए आपको नज़र आ रहा होगा नींबू अच्छे से बिल्कुल पक गया है। ये इसका छिलका बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। इसी तरह से आपको इसका बिल्कुल छिलका सॉफ्ट होने तक ही इसे स्टीम करना है। ज़्यादा ना पकाए, नहीं तो इसका अंदर का जो भी पल वो बाहर निकल जाएगा। और अब यहाँ एक पैन में लेंगे कुछ मसाले। लिया है डेढ़ चम्मच के करीब सौंफ, एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन डालने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। कलौंजी, काली मिर्च, इन सबको हम सिर्फ एक मिनट के लिए भून लेंगे। ज़्यादा ना भूने, हमें मसालों की हल्की सीलन निकालनी है और इसे ठंडा कर लेंगे। और यहाँ पर नींबू भी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब इसे कट कर लेंगे। नींबू को हम चार भाग में काटेंगे। अगर आप आठ भाग भी बनाना चाहें तो बना सकते हैं। और यहाँ पर आप एक शार्प नाइफ़ का ही यूज़ करें, क्योंकि इसे यहाँ काटने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। तो आप बिल्कुल शार्प नाइफ का नाइफ़ का यूज़ करेंगे तो अच्छे से ये कट जाएगा। ये देखिए इस तरह से इसके मैंने चार पार्ट्स बना लिए हैं। और अब यहाँ पर सभी नींबू को इस तरह से कट कर लेंगे।
और जो नींबू में बीज है उसे भी निकाल लेंगे, बीज बिल्कुल भी ना छोड़े। अगर आप अचार खाएंगे तो एकदम से मुंह में बीज आएगा तो बिल्कुल मुंह कड़वा हो जाएगा। तो ये देखिए नींबू को यहाँ पर काट लिया है और सभी बीज यहाँ पर निकाल दिए हैं। यहाँ पर मसाला भी ठंडा हो चुका है। अब इसे एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसे पीस लेंगे। इसे आपको हल्का दरदरा ही पीसना है, ज़्यादा बारीक ना पीसे। ये देखिए मसाले को हमने पीस लिया है। अब इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब यहाँ डालेंगे कुछ और मसाले। लाल मिर्च, ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। ये तीखी कम होती है, तो तीखापन करने के लिए यहाँ पर हम आधा चम्मच के करीब डालेंगे तीखे वाली लाल मिर्च। ज़्यादा ना डालें क्योंकि इसे बच्चे भी खाते हैं। और अब यहाँ डालेंगे काला नमक। काला नमक डालने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे यहाँ पर नॉर्मल खाने वाला नमक। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब यहाँ ली है एक स्टील की कढ़ाई। ध्यान रहे आपको स्टील का ही यहाँ पर बर्तन लेना है। और यहाँ पर हमने 500 ग्राम नींबू लिए थे, तो हम यहाँ लेंगे 400 ग्राम चीनी। आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो थोड़ी ज़्यादा ले सकते हो, नहीं तो ये बिल्कुल ठीक ही रहेगी। और डालेंगे आधा कप के करीब पानी। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब यहाँ पर एक उबाल आने तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। उबाल आ चुका है। यहाँ पर हमने किसी भी तार की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ एक उबाल आने तक ही इसे मीडियम फ्लेम पर हमने पका लेना है। अब यहाँ पर जो मसाले हमने बना के रखे हैं उसे इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मसाले को यहाँ पर पकाना नहीं है, बस यहाँ पर एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर दें। और मिक्स करने के बाद यहाँ पर डालेंगे कटे हुए नींबू। फ्लेम आप लो टू मीडियम कर लें यहाँ पर और अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम इसे ज़्यादा नहीं, यहाँ पर हम इसे सिर्फ 3 से 4 मिनट के लिए ही पकाएंगे। उससे ज़्यादा पकाएंगे तो चाशनी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी और फिर ये ठंडी होने के बाद भी थोड़ी हार्ड हो जाती है, तो इसलिए हम यहाँ पर ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ इसे 3 से 4 मिनट के लिए ही यहाँ पर पका लेंगे।
ये देखिए, हमने इसे यहाँ पर चार मिनट के लिए पका लिया है। आपको कलर नज़र आ रहा होगा कितना अच्छा कलर आया है। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और अब इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के लिए आप इसे ढकिए ना, क्योंकि बर्तन पर पानी बनेगा और अचार के अंदर पानी चले जाएगा, उससे अचार ख़राब होने का डर रहता है। आप यहाँ पर इस तरह की छलनी ले सकते हैं। छलनी ढक दे और ठंडा होने के बाद ही हम इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर देंगे। अचार यहाँ पर ठंडा हो चुका है। आप इसकी कंटेंसिटी देख सकते हो, इस तरह का होना चाहिए। और अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। इसे बनाते समय आपको सिर्फ कुछ ही बातों का ध्यान रखना है कि इसकी चाशनी आप गाढ़ी ना बनाएं, सिर्फ तीन से चार मिनट के लिए ही इसे पकाएं और ना ही यहाँ पर किसी भी एल्यूमिनियम के बर्तन का यूज़ करें, उससे अचार कड़वा हो जाएगा। और ये इंस्टेंट अचार है, लेकिन आप इसे सालों तक स्टोर करके रख सकते हो। जितना पुराना ये अचार होगा उतना ही इसका स्वाद बढ़ता जाएगा। और आपको यहाँ पर एक बात का ध्यान और रखना है, अचार में कभी भी गीली चम्मच ना डालें, उससे अचार बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखें। ये देखिए, नींबू का खट्टा मीठा अचार बनकर तैयार है। ये इंस्टेंट अचार है। अब इसे एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख देंगे। आप इसे अच्छे से गर्म पानी से धोकर सुखा लें, फिर इसे स्टोर करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय।